हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल GDC MEDICINE पे। हम अपने इस चैनल पे दवाइयों से रिलेटेड सही, सटीक एवं संपूर्ण जानकारी आपको देते हैं। तो किसी भी प्रकार की दवा की जानकारी चाहिए तो एक बार हमारे इस चैनल को जरूर विजिट कीजिएगा। आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही पॉपुलर मेडिसिन हिमालय के रियोस्टो टैबलेट के बारे में। जी हाँ, हिमालय का जो रियोस्टो टैबलेट है एक कम्प्लीटली हर्बल और आयुर्वेदिक टैबलेट होता है, जो कि बॉडी में हड्डियों के लिए बहुत ही बेनिफिशियल माना जाता है। जी हाँ, जब किसी का हड्डी फ्रैक्चर हो जाता है उस समय दिया जाता है, हड्डियों में कैल्शियम की कमी को पूरा करता है, कैल्शियम को लॉक करता है। फ्रैक्चर वगैरह हो गया तो अगर ये टैबलेट ले रहे हो तो जल्दी से जल्दी आपकी हड्डियां जुड़ती हैं और आपकी हड्डियां मजबूत होती हैं, ऑस्टियोपोरोसिस की भी समस्या दूर होती है और भी बहुत सारे फायदे देखने को मिल जाते हैं। तो आज हम बात करेंगे इस हिमालय के रियोस्टो टैबलेट के अंदर मेन कंपोजिशन कंटेंट क्या-क्या चीज़ें मिली हुई होंगी, इसका उपयोग कहाँ-कहाँ देखने को मिल जाता है, इसके काम करने का तरीका यानी कि मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है, इसके इस्तेमाल करने का सही तरीका, इसका डोज, प्रिकॉशन, साइड इफेक्ट, मतलब इस टैबलेट की हम आपको संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। पूरे वीडियो में बने रहिएगा ताकि कोई भी information मिस न होने पाए। जी हाँ, हिमालय के रियोस्टो टैबलेट के अंदर अगर हम कंपोजिशन की बात कर ले तो यहाँ पे दो चीज मिली होगी। सबसे पहला है अर्जुना मिला हुआ होगा और इंडियन बेडेलियम जिसे हम गुग्गुल बोलते हैं। दोनों को दोनों हर्बल और नेचुरल कंटेंट के द्वारा ये रियोस्टो टैबलेट बनाई जाती है। हिमालय ड्रग कंपनी इसके मैन्युफैक्चरर हैं। रूम टेम्परेचर पे स्टोर कर सकते हैं और एक पैकेट में टोटल 60 टैबलेट आती है जिसकी कीमत तीन सौ रुपये के आसपास मिल जाती है। अब हम बात करेंगे इसके उपयोग की। डॉक्टर इसे कब कब चलाते हैं तो मेनली जब आपका ऑस्टियोपोरोटिक फ्रैक्चर हो जाता है, हड्डियों का क्षरण होता है, कभी और अलग एक्सीडेंटल condition में जब हड्डियां टूट जाती है, फ्रैक्चर हो जाता है, तो उस condition में भी ये आपका दिया जाता है। साथ ही साथ कैल्शियम की कमी को पूरा करेगा, हड्डियां जो कमजोर हो चुकी हैं, क्षरण हो चुका है, उनको मजबूत करने का काम करता है। साथ ही साथ हड्डियों से रिलेटेड जो ऑस्टियोपोरोसिस या फ्रैक्चर के दौरान जो स्वेलिंग हो जाती है, जो पेन होता है हड्डियों से रिलेटेड, उन सारी समस्याओं को भी दूर करती है। ओवरऑल आपके बोन के लिए बहुत ही बेस्ट टैबलेट ये मानी जाएगी। बात करेंगे इसके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, काम कैसे करता है। तो देखिए इसमें टोटल दो कंटेंट मिले हैं, दोनों का अपना अपना रोल होता है। सबसे पहले हम अर्जुना की बात कर लें तो इसके अंदर एंटी इंफ्लामेटरी और एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी होती है, जो कि आपके कैल्शियम के ऑब्जॉर्प्शन को बढ़ाती है बॉडी में, जिससे कैल्शियम ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में हड्डियों को मिलता है। जितना कैल्शियम मिलेगा उतना बोन ग्रोथ होगा, बोन के टिश्यू का ग्रोथ होगा, बोन रिपेयर होगा और साथ ही साथ हड्डियां मजबूत भी होंगी। ठीक है, फिर हम बात करेंगे आपके गुग्गुल की। तो गुग्गुल क्या करता है? गुग्गुल आपका हेल्पफुल होता है बोन के रीमिनरलाइजेशन में। जी हाँ, बोन का रीमिनरलाइजेशन करता है, साथ ही साथ बोन के मिनरल डेंसिटी को बढ़ाने का काम करता है, साथ ही साथ कनेक्टिव टिश्यू को यहाँ पे सपोर्ट करता है और इसके अंदर भी एंटी इंफ्लामेटरी प्रॉपर्टी होती है, एनाल्जेसिक प्रॉपर्टी होती है, यानी कि आपका इन्फ्लामेशन हुआ, सूजन हुआ या दर्द हुआ हड्डियों में, उन सब चीज़ों को भी ठीक करेगा और आपके ओवरऑल बोन के लिए बेस्ट होगा।
फिर हम बात करेंगे इसके डोजेज, सही डोज क्या होगा। तो देखिए सही डोज तो आपके डॉक्टर के हिसाब से रहेगा तो ज़्यादा सही है, क्योंकि वो आपकी कंडीशन के हिसाब से डोज बताते हैं। वैसे आप एक से दो टैबलेट इसको दिन में दो बार ले सकते हो और होली सॉलो करना है, चीव क्रश या ब्रेक करके नहीं खाना। बात करेंगे इसके प्रिकॉशन, क्या सावधानियां रखनी है। तो जितना भी डोज बताया जाए कभी भी खुद से ज़्यादा न लें, बच्चों की पहुंच से दूर रखें, इस्तेमाल करने से पहले लेबल का डायरेक्शन भी अच्छे से ज़रूर पढ़ें। इस टैबलेट को कूल प्लेस में, ड्राई प्लेस में, डायरेक्ट सनलाइट से दूर रखना चाहिए और डॉक्टर के सलाह के बाद लेने पे बहुत ही बेहतरीन असर देखने को मिल जाएगा। फिर बात करेंगे साइड इफेक्ट। तो जैसा कि हमने बताया, ये जो रियोस्टो टैबलेट है ना, कंप्लीटली हर्बल आयुर्वेदिक टैबलेट होता है, जिसका कोई भी साइड इफेक्ट रिपोर्ट नोटिस नहीं किया गया, जो कि एक बहुत अच्छी बात होती है। आप इसे आराम से ले सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो ये था आपका हड्डियों के टूटने में, हड्डियों के फ्रैक्चर होने के बाद ये रियोस्टो टैबलेट दिया जाता है। इस टैबलेट की जानकारी आपको कैसी लगी, अगली मेडिसिन, अगली दवाई, अगला टैबलेट किसके बारे में बताएं, उसे भी कमेंट बॉक्स में लिखते जाइएगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो ये सारे वीडियोस भी आपको पसंद आएंगे। एक बार विजिट कीजिए, लाइक Share सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी अन्य मेडिसिन की information के साथ। तब तक के लिए thank you so much, all the very best.